हाय गाइस, सो कैसे हैं आप सब लोग, और मैं हूं आप सब लोगों का दोस्त सूरज। और गाइस फाइनली जो मेरा iPhone XR है इसके अंदर iOS 14.2 का जो अपडेट है, जो stable वर्जन है, वो मेरे iPhone के अंदर डाउनलोड हो चुका है। सो जनरल में आप देख सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट के अंदर। सो यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं अभी आ रहा है, तो यहाँ पर देख सकते हैं 14.2 इज़ और अप टू डेट, हमारा जो सॉफ्टवेयर है अप टू डेट है। और क्या कुछ फीचर्स आपको इस iPhone के अंदर देखने को मिलते हैं अगर आप इसको 14.2 के अंदर कर देते हैं अपडेट, क्योंकि दोस्तों ये जो अपडेट है ये major update आया है apple की तरफ से। तो गाइज़ चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जानते हैं क्या कुछ फीचर्स आपको iPhone XR के अंदर देखने को मिलते हैं आफ्टर iOS 14.2। सो गाइस सबसे पहले जो क्या चीज़ आपको देखने को मिलती है 14.2 के अंदर, सो मैसेजेस पे जाते हैं और यहाँ पर अगर हम चेक करते हैं तो आपको यहाँ पर जैसे इमोजीज देख सकते हैं, तो आपको इसके अंदर 100 नए इमोजीज देख सकते हैं, काफ़ी सारे नए इमोजीज आप देख सकते हो। तो ये आपको देखने को मिलते हैं 100 नए इमोजीज आपको 14.2 के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो ये भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आपको देखने को मिल जाती है अगर आप जैसे कि नए मैसेजेस आप किसी को करते हैं तो आपको इमोजीज बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अब हम दूसरी चीज़ की बात करते हैं, आपको क्या देखने को मिलता है iPhone XR के अंदर। सो बेसिकली आपको अगर हम सेटिंग्स में जाएँ तो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, इसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं 8 नए वॉलपेपर्स। जैसे कि हम बात करें यहाँ पर स्टिल्स में, तो स्टिल्स में आप सब लोग देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8। सो मेरे पास अब ये देख सकते हैं 14.2 के बाद मेरे पास दो मतलब कि 8 नए सौ जैसे कि देख सकते हैं वॉलपेपर्स है। और इनको हम करें जैसे कि देख सकते हैं डार्क मोड में, और अगर मैं डार्क मोड को ऑफ करूँ सो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो जो देख सकते हैं वॉलपेपर्स काफ़ी ज़्यादा आपको कूल एंड वाइब्रेंट जो कलर्स है वो आपको देखने को मिल जाते हैं, जो चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगी। क्योंकि दोस्तों ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, क्योंकि दोस्तों नए वॉलपेपर्स हमें बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगे। जो 14 में पहले आए थे वो वाले इतने खूबसूरत नहीं लगे, ये वाले आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों क्या नेक्स्ट आपको देखने को मिलता है अपडेट। सो गाइस अगर आपके पास एयरपॉड्स है तो आप सब लोगों को क्या करना है, अपने सेटिंग में जैसे कि जा सकते हैं और यहाँ पर आपको अपने ब्लूटूथ पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों ब्लूटूथ पर क्या करने के बाद आप सब लोगों को जैसे कि आपको देखते हैं आई जो बटन होता है अपने एयरपॉड्स को कनेक्ट कर लेना, तो आई बटन पे जा सकते हैं और वहीं से आप अपने एयरपॉड्स की जो बैटरी है, जो एयरपॉड्स का केस है, उसकी जो बैटरी को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं और ख़ुद देख सकते हैं कि आपके जो एयरपॉड्स की बैटरी है वो कितनी ज़्यादा है, और जिससे ये लॉन्ग टर्म में जो आपके जो फ़ोन को है जो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट करने वाला है। क्योंकि दोस्तों आप इससे अपने जो एयरपॉड्स की बैटरी है इसकी लाइफ को आप इम्प्रूव कर सकते हैं बहुत ज़्यादा। गाइस नेक्स्ट जो इम्प्रूवमेंट क्या हो गया है आपके iPhone के अंदर, सो वो है अगर आप जैसे कि ईयरफोन्स लगाते हैं अपने iPhone के साथ या हेडफोन्स यूज़ करते हैं, तो अब जो 14.2 के अंदर क्या अपडेट आ चुके हैं, जैसे कि अगर आप इसको यूज़ करते हो, अगर आपकी जो जो आपके जो वॉल्यूम है ये काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो ये क्या करेगा सॉफ्टवेयर इसको ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज़ कर लेगा, जिससे जो आपके हेयरिंग की जो एबिलिटी है वो ख़राब ना हो, क्योंकि दोस्तों अगर आप गानों को काफ़ी ज़्यादा हाई वॉल्यूम में सुनोगे तो इससे जो आपकी जो हेयरिंग जो होती है ना तो ये ख़राब हो सकती है। तो ये चीज़ इन्होंने बहुत ज़्यादा इंप्रूव की, मतलब काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ की है, क्योंकि दोस्तों छोटे बच्चे होते हैं जैसे कि वो हाई वॉल्यूम में सुनते हैं या फिर हम जैसे लोग भी, तो ये एक आपको नोटिफिकेशन दे देगा और जो आपकी जो वॉल्यूम होगी वो ऑटोमेटिकली लो सेट कर देगा, जिससे आपकी जो हेयरिंग में कोई भी मतलब कि आपको कोई ख़तरा ना रहे और आपकी जो हेयरिंग है वो बढ़िया रहे। तो ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगी।
गाइस जो
नेक्स्ट क्या चीज़ आपको देखने को मिलती है iPhone XR के अंदर, जैसे कि हम बात करें विजेट्स की, तो ये क्रैश हो जाते थे तो उनको भी अब इस सॉफ्टवेयर ने बिल्कुल ठीक कर दिया है। तो आपके जो डॉक्स पे होते थे, जैसे कि आप विजेट्स को करा को यूज़ करो तो ये क्रैश हो जाते थे, तो उनको जो क्रैश को है इसके जो बग्स होते थे उसको फिक्स कर दिया है, ताकि आपकी जो विजेट्स है ये कोई भी क्रैश, हम बात करें तो वो फ़ोटोज़ में ज़्यादातर होता था जो हमारा क्रैश होता था। अब हम बात करते हैं बैटरी की। दोस्तों बैटरी में आपको अब ज़रूर इम्प्रूवमेंट देखने को मिलती है, क्योंकि गाइस जैसे कि हम सेटिंग में जा सकते हैं और यहाँ पर हम बैटरी को क्लिक कीजिए तो दोस्तों यहाँ पर मेरी जो है बैटरी लो मोड में नहीं है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है अभी screen time two hour forty one minute है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होने इंप्रूवमेंट काफ़ी ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि दोस्तों जो स्मार्टफोन है, क्योंकि दोस्तों जो बग्स होते हैं कई बार बैटरी के वो कई बार ज़्यादा ले लेते हैं और कई बार कम हो जाते हैं, तो उसको भी इसने अब जो बग्स होते थे उसको भी सारा कुछ इसने रिजॉल्व कर दिया। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी कि इन्होंने बैटरी को भी थोड़ा सा जो बग्स होते थे उसको भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ कर दिया। और जो एक और बहुत ज़्यादा बढ़िया चीज़ क्या की है इन्होंने, नेटफ्लिक्स जिन लोगों के पास है तो उन सभी लोग जो iPhone पे देखते थे उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा खुशी की खबर है कि दोस्तों टेन are में भी और सारों में आ गया कि जैसे कि आपका जो क्या कहते हैं नेटफ्लिक्स चलाते थे तो कई बार ऑडियो जो होती थी वो चलती रहती थी और जो जो प्लेबैक वीडियो होती थी वो क्या आती थी ब्लैंक हो जाती थी, जो जिस करके हमारा जो मज़ा आता था वो सारा ख़राब हो जाता था। तो वो भी जो बग है वो भी इन्होंने अब बिल्कुल ठीक कर दिया है। सो वो चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी। और जो सेल्सियस टू फ़ारेनहाइट वाला मैंने आपको बता दिया, अगर आप सब लोग नहीं देखा तो दोस्तों मैंने एक डिटेल रिव्यू बनाई हुई है कि iOS 14.2 के अंदर आपको क्या कुछ फीचर्स देखने को, ये कुछ अपडेट आप सब लोगों को अंदर देखने को मिलते हैं।
मिल जाते हैं।
जो फीचर्स अगर आप अपडेट करते हो iOS 14.2 पे अपने किसी भी, जैसे कि अगर आप वैसे स्पेसिफिकली बात करें तो iPhone XR की, तो आपको ये कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं। ये कुछ नए फीचर्स मेरे को बेसिकली दोस्तों सबसे बढ़िया क्या चीज़ लगी तो इसके वॉलपेपर्स मुझे बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगे। और जिन लोगों के पास एयरपॉड्स है और उनकी जो वॉल्यूम जो ऑप्टिमाइजेशन है और जैसे ईयरफोन लगाते हैं तो ये चीज़ भी मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी। एंड जो एयरपॉड्स के लिए जो बैटरी ऑप्टिमाइजेशन है ये चीज़ इन्होंने काफ़ी ज़्यादा बढ़िया करी। दोस्तों कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि किन लोगों ने इस सॉफ्टवेयर को अपडेट किया है और क्या आपको इस जो सॉफ्टवेयर के फीचर्स बढ़िया लगे। सो गाइस I hope दोस्तों वीडियो आपको हेल्पफुल लगी। अगर आपको हेल्पफुल लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि दोस्तों चैनल पे हमारे पे दोस्तों apple से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट आता है। सो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।